हेलो दोस्तों कैसे वो आप सब आये वाफ बहुत अच्छे होंगे दोस्तों मैं आपका रभी भार्दों को आपको करके दिखाने वाला हूं और आपको शिक्षाऊंगा कि हम नेच्छल और बर्जन हेर के उपर रेड कलर को कैसे लिखे आते हैं दोस्तों जो मैं कलर करने वाला हूं उसका नाम है उसको हम करेंगे विदाउट ब्लीच के साथ नहीं करेंगे तो वो लॉंग लासिंग ज़लेगा अगर हम प्रीलाइट करके अग्देखो अगर आपने बहुत ज़्यादे कलर को दिखाना है तो आपको प्रिलाइट करना पड़ेगा अगर आपने एक स्मिट्रीक लेना है कि आ तिक खासी टॉन दिखें बट उसके लिए हम विदाउट प्री लाइट करेंगे प्री लाइट किया हुआ कलर दोस्तों बहुत जल्दी बालों से निकल जाता है आप बांते हो इसी बात आपको पता है बट अगर जैसे मैं आपको बता रहा हूं कि हम किस प्रसेस से हम कलर करें से बालों से निकलेना और बिल्कुल ब्लीज खम टच नहीं करेंगे आप देखी आप बने रहे यह इस वीडियो में दोस्तों बहुत अच्छी वीडियो है ब्लाई इंफर्मेटिव वीडियो है आपको बहुत जदे परसंद आएगी आप बने रहे इस वीडियो में मैं हो जाएगा राइट आपको करना है तो सिर्फ 30 वॉल्यम से और दोस्तों उसके लिए हम 30 वॉल्यम और सेकंड़ी ले रहे हैं हम कलर जिसकी हमें बहुत ज्यादे जरूरत है तो इसके विना तो कलर हो नहीं पाएगा और इसका नाम है दोस्तों ऐसार आर भी राइट और हमारे बाल पहने पर कलर नहीं लगा हुआ कोई भी इसके लिए मैं एक फॉयल ले रहा हूं और फॉयल पर मैं कलर लगाऊंगा क five oz मुझे इन भालों को करने के लिए थोड़ा सा क्योंको इसेंड है मेरे पास तो इसका मैं फॉयल की उपर लगा रहा हूं उसके लिए मेरे को एक बॉल चाहिए और कलर ट्यूब तो चाहिए यह मैं कलर ले रहा हूँ उतना ही निकालना जितना बालों पर लग जाए बेस्ट नहीं होना चाहिए कलर और 30 वॉलिम आपने लेना है और इसको जतना कलर डाला है उतना ही क्वांटिटी डालनी है आपने सेम 50-50 रेश्यो डालनी है आपने 50 से जादा नहीं डालनी दोस्तों यह देखिए इन बालों पर हमने अच्छे से कलर लगाना है और मैं कोई भी ब्लीच यूज नहीं करूंगा इसके अंदर बहुत अच्छा शेड़ आएगा और जब कलर लग जाए और इसको हमने फॉइल के साथ क्लोज कर देना है ताकि जो बाहर का मोच्चर है वो बालों को ना लगे अंदर की थोड़ी हीट के साथ यह ज़्यादा से अच्छा पैंट्रेड होएगा अच्छा अर्जल्ट आएगा दोस्तों इसको रखेंगे हम कम 45 मिनिट और इसके बाद हम करेंगे वाश यह मेरा 45 मिनिट पूरा हो गया अब मैं वाश कर रहा हूं दोस्तों मैंने दिखाया है आपको हमने वाश करना है और यह देखिए दोस्तों यह फाइनर जल्ट है देखो कितने ब्लैक हेर थे हमारे पास तीन नंबर का बाल था और के उपर यह ने ब्लीच बिदाउट ब्लीच कलर लिया है बहुत प्यारा शेड आया बहुत ही जैनून शेड आया है दोस्तों इसको हम बेस कलर के साथ यूज़ कर सकते हैं बहुत प्यारा शेड है दोस्तों मेरे को तो बहुत अच्छा लगा बिदाउट ब्लीच काफी है इसका अगर मेरा करने का तरीका दोस्तों आपको अच्छा लगा है आपको result अच्छा लगा तो please मेरे channel को like करना एक like तो बनता है और मेरे channel को subscribe जूर करना और दोस्तों bell icon जुरूर दुपाना ऐसी ही informative वीडियो में ले आता रहता हूँ अगर आपने bell icon दवाया होगा तो इसकी notification वीडियो की notification आप तक जुरूर पहुंचेगी तो दोस्तों मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार